आप सभी लोग जानते होंगे कि अगर आप लोग मध्यप्रदेश में एग्ज़ाम देते हैं, कोई भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम, तो उसमें आप लोग देखते होंगे कि आपके एमपी सामान्य ज्ञान से क्वेश्चंस आते रहते हैं। और मुझे लगता है कि अगर आप मध्यप्रदेश में रह रहे हैं तब भी आपको मध्यप्रदेश के बारे में एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए कि कब मध्यप्रदेश का गठन हुआ, आखिर मानचित्र में कहाँ है मध्यप्रदेश, समझ रहे हैं? इस तरह की जानकारी आपको होनी चाहिए। तो इस क्लास में एक हम लोग ओवरव्यू, एक आप कह लीजिए एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। आप सभी लोग जानते होंगे कि मध्यप्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई थी। कब? 1 नवंबर 1956 में। यह है आपका मध्यप्रदेश। इसकी राजधानी हो गई भोपाल। आप जानते हैं इसकी सीमाओं की अगर बात करें तो छत्तीसगढ़ से भी इसकी सीमा लग रही है, महाराष्ट्र से भी सीमा लग रही है, गुजरात से भी इसकी सीमा लग रही है, राजस्थान से भी इसकी सीमा लग रही है, उत्तर प्रदेश से भी इसकी सीमा लग, लग रही है। ये भी कई बार क्वेश्चंस बन चुका है कि मध्यप्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है, समझ रहे हैं? तो इन सभी राज्यों को भी आप लोगों को याद रखना होगा। ये छत्तीसगढ़ वही है जो सन 2000 में मध्यप्रदेश से अलग करके बनाया गया था, ठीक है। पहले छत्तीसगढ़ मध्यप्रदेश का ही हिस्सा हुआ करता था। और यहाँ आपको मालूम होना चाहिए कि मध्यप्रदेश में विधानसभा विधानसभा सीटें आपकी 230 हैं। लोकसभा सीटों की अगर बात करें तो 29 हैं। राज्यसभा सीटों की बात करें तो आपको देखने को मिलेगी 11 सीटें देखने को मिलेगी। आप जानते होंगे कि मध्यप्रदेश में, यानी कि मध्यप्रदेश का हाई कोर्ट कहाँ है, मुख्य ब्रांच इसकी जबलपुर में है। इनकी अगर खंडपीठ की बात करें तो आप सभी लोगों को मालूम होगा कि इनकी खंडपीठ ग्वालियर में भी देखने को मिलेगी और आपकी इंदौर में भी देखने को मिलेगी, ठीक है। और इसके बीचों बीच में याद रखिए, बीचों बीच में है, इसीलिए इसे हृदय प्रदेश कह देते हैं, सोया प्रदेश कह देते हैं, नदियों का मायका कह देते हैं, टाइगर प्रदेश भी कह देते हैं। मध्यप्रदेश ने राज्य स्थापना के उपरांत जो राजकीय प्रतीक चिन्ह अपनाया है उसमें भारत के राजकीय चिन्ह और स्थानीय विशेष दोनों को महत्व दिया गया है। ये है आपका देखिए राजकीय राज्य चिन्ह, मध्यप्रदेश का राज्य चिन्ह आप लोग इसमें देख सकते हैं इसे, ठीक है। इस तरह की मुझे लगता है क्या रहता है कि इससे कई बार पूछ लेता है कि मध्यप्रदेश का राजकीय चिन्ह क्या है, कोई भी पूछ लेगा आपसे सामान्य जानकारी के लिए। राज्य चिन्ह में आपको सबसे पहले सबसे बाहर 24 स्तूप दिखाई देंगे और इसमें इसमें इसके बाद वृत्त, ठीक है, और जो सतत और तरक्की और विकास की असीम संभावना का संकेत है एक तरह से। इस वृत्त के भीतर मध्य प्रदेश शासन और सत्यमेव जयते उत्तीर्ण है। ये देख रहे हैं मध्य प्रदेश शासन और ये आपको नीचे सत्यमेव जयते देखने को मिलेगा। साथ ही राज्य की प्रमुख फसल गेहूं और धान की बालियां भी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, इसमें यहाँ बीच में, ठीक है। और केंद्रीय वृत्त में अशोक स्तंभ की सिंह आकृति और राज्य वृक्ष बरगद को देखने को मिलेगा। आप जानते हैं राज्य का वृक्ष क्या है, बरगद, ठीक है। और आपसे अगर पूछे कि राज्य का नाट्य क्या है तो माछ है, ठीक है। और राज्य की अगर मछली के बारे में पूछे तो महासीर प्रजाति की मछली यहाँ की राज्य मछली है। अगर राज्य पशु के बारे में आपसे पूछे तो बारह सिंगा है, देख लीजिए ये है। और वृक्ष के बारे में पूछे अगर तो आप याद रखना चाहिए बरगद है। आप सभी लोग जानते होंगे कि यहाँ हिंदू धर्म में बड़ा पवित्र पेड़ होता है, नहीं काटा जाता है, इसकी पूजा भी की जाती है, कहते हैं भगवान बसते हैं इसमें, ठीक है। और बड़ा छायादार भी होता है, ठीक है। एक बात और आप लोगों को मालूम होना चाहिए, देखिए साइंटिफिक, साइंटिफिक रीजन भी होता है और धार्मिक रीजन होता है, लेकिन दोनों के उद्देश्य एक ही होते हैं। आप समझिए, कहा, कहा जाता है कि पीपल के पेड़ में भगवान बसते हैं। आपने कहते हुए सुना होगा अपने घर के बुजुर्ग लोगों को, तो वो किस लिए, भगवान इसलिए उन्होंने कह दिया या ग्रंथों में इसलिए उस तरह की कहानी कह दी कि लोग पीपल के वृक्ष को ना काटें, क्योंकि आप जानते हैं ऑक्सीजन अच्छी मात्रा में देता है, समझ रहे हैं आप लोग। लेकिन साइंटिफिक में उसे आप देखें तो ऑक्सीजन देता है ये पेड़, इसलिए इसे काटना नहीं काटना चाहिए, ठीक है। तो एक ही तरह है। राज्य पुष्प की अगर आपसे बात करें तो लिली है, इसे आप देख सकते हैं। अगर राज्य के नृत्य की पूछे तो राई है, ठीक है। राज्य के अगर पक्षी की बात करें तो आप जिसे दूधराज भी कह देते हैं, साहिब बुलबुल कह देते हैं, ये है। राज्य खेल की अगर पूछे तो आपसे मलखम्ब है, ठीक है। इन सबको याद रखना चाहिए आपको। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश की जिला संरचना के बारे में। ये आपको मध्य प्रदेश का एक तरह से नक्शा दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसमें आप देखेंगे ये मुरैना हो गया, भिंड, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, श्योपुर, गुना, अशोक नगर, ये नया जिला भी बना था निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, बालाघाट, मंडला, उमरिया, कटनी, जबलपुर, सिवनी, छिंदवाड़ा, नरसिंहपुर, सागर, रायसेन, होशंगाबाद, बैतूल, हरवा, हरदा, सीहोर, भोपाल, विदिशा, रायसेन, गुना, राजगढ़, शाजापुर, आगर मालवा, उज्जैन, देवास, खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, बड़वानी, धार, अलीराजपुर, झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, ठीक है। इसमें आपके सभी जिलों के बारे में मुझे लगता है इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछेगा, इस तरह के क्वेश्चंस जरूर पूछेगा कि मध्य प्रदेश में सबसे कम लिंगानुपात किस जिले का है, तो आपको याद रखना चाहिए भिंड का। अगर आपसे पूछे कि छोटा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है और जनसंख्या की दृष्टि भी से भी सबसे छोटा जिला कौन सा है, तो जो नया आपका नया निवाड़ी जिला बना है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से भी छोटा है और आपका जनसंख्या की दृष्टि से भी छोटा है, ठीक है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व की अगर आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश में किस जिले में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है, तो आपको मालूम होना चाहिए कहाँ है, भोपाल में, ठीक है, भोपाल में, ठीक है। और उसके बाद अगर आपसे पूछे कि सर्वाधिक साक्षरता दर कहाँ है, तो याद रखना चाहिए जबलपुर में, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व कहाँ है, तो आपको वो याद होना चाहिए डिंडोरी में। अगर आपसे पूछे कि सर्वाधिक लिंगानुपात कहाँ है, तो बालाघाट में, कहाँ है, बालाघाट में, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो आपको याद रखना चाहिए छिंदवाड़ा। अगर आपसे पूछे कि सर्वाधिक जनसंख्या किस जिले में है, तो इंदौर में। अगर आपसे पूछे कि न्यूनतम जनसंख्या, न्यूनतम साक्षरता दर कहाँ है, अलीराजपुर में। इन सब के बारे में याद रखना चाहिए। और इस तरह के भी क्वेश्चंस पूछ पूछ लेता है कि उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है मध्य प्रदेश की, कितने क्षेत्र में फैला हुआ है, तो यह है आपका 605 किलोमीटर में, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि पूर्व से पश्चिम, तो आप लोगों को याद होना चाहिए ये है आपका 870 किलोमीटर पूर्व से पश्चिम फैला हुआ है, इस तरह से, ठीक है। चलते हैं आगे हम लोग। अब मध्य प्रदेश के पड़ोसी राज्यों की बात करते हैं। आप सभी को मालूम होगा कि मध्य प्रदेश के पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं। यहाँ कुछ और सामान्य जानकारी है, देखिए याद रखिए, अभी आप लोगों ने सुना भी होगा इसके बारे में कि नागदा को नया बावन तिरपनवा जिला प्रस्तावित किया गया है। अभी कोई ज़्यादा मान्यता नहीं मिली हुई है, आगे करंट से जुड़े रहिए, अगर मिलती है तो आप लोगों को याद रखना चाहिए, ठीक है। इसके बारे में भी क्वेश्चंस इसीलिए तो कहते हैं कि स्थायी आंकड़े आप लोग एक बार याद रख लीजिए और बाकी आप लोग करंट से जुड़े रहिए, इसलिए जो भी अपडेट होता है उसमें आप लोगों को जानकारी मिलती रहेगी, ठीक है। अगर मध्य प्रदेश की अब हमें पड़ोसियों की बात करनी है तो आप सभी को मालूम होगा कि सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय अंतर, माफ करिए अंतर्राष्ट्रीय तो अगर अन, किसी देश से अन्य देश से अगर हमारे मध्य प्रदेश की सीमा लगती तब कहते हैं हम लोग कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा, लेकिन सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा वाला जिला आपका नीमच है। कौन है? नीमच है, ठीक है। और अगर आपसे पूछे कि गुजरात के साथ सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा लगती है, यानी कि सबसे ज़्यादा सीमा आप देखेंगे कि नीमच की लगती है किसी राज्य से, और सबसे कम सीमा आपकी गुजरात से और सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश से, ठीक है। ये भी आपको याद रखना चाहिए।
और बाकी आप जानते हैं गुजरात से भी सीमा लगती है, राजस्थान, ये उत्तर प्रदेश हो गया, ये छत्तीसगढ़ हो गया, नीचे आपका महाराष्ट्र हो गया। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस जरूर पूछ लेता है कि मध्य प्रदेश की पड़ोसी राज्य से लगे मध्य प्रदेश के जिले कौन-कौन से हैं, कई बार पूछ लेता है। कई बार पूछ लेता है कि उत्तर प्रदेश से मध्य प्रदेश के कितने राज्य, कितने जिलों की सीमा लगती है। तो मध्य प्रदेश के चौदह जिलों की सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है। इसमें कौन-कौन से जिले हैं? मुरैना, भिंड, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर, सागर, टीकमगढ़, निवाड़ी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली। इन सबों सभी राज्यों की, इन सभी जिलों की सीमा उत्तर प्रदेश राज्य से लगती है। ठीक है, और राजस्थान से अगर सीमा लगे हुए जिलों की बात करें तो इसमें आपको झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, आगर, राजस्थान, राजगढ़, गुना, शिवपुरी, श्योपुर, मुरैना। अगर राज्य के नौ जिले महाराष्ट्र से भी लगते हैं, सीमा लगती है, कौन-कौन से जिले हैं? अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट। छह जिलों की सीमा राजस्थान मतलब छत्तीसगढ़ से भी लगती है। कौन-कौन से जिले हैं? सीधी, सिंगरौली, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, बालाघाट। दो जिले की सीमा आपकी गुजरात से भी लगती है। कौन-कौन से जिले हैं? झाबुआ, अलीराजपुर। ये भी क्वेश्चंस कई बार बन चुका है, तो इनको याद रखिए आप लोग। अब इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके पूछ लेता है कभी-कभी कि मध्य प्रदेश की सीमा से लगे राज्य और उनके जिले कौन-कौन से हैं। जैसे उत्तर प्रदेश की सीमा मध्य प्रदेश से लग रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश के कितने जिले हैं जो मध्य प्रदेश की सीमा से लगते हैं, इस तरह के क्वेश्चंस कई बार आ चुके हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की। तो आप देखेंगे आगरा हो गया, इटावा हो गया, औरई, झांसी, ललितपुर, हमीरपुर, बांदा, जालौन या जालौर, इलाहाबाद, मिर्जापुर, महोबा, सोनभद्र, चित्रकूट, इन सभी जिलों की, उत्तर प्रदेश के जिलों की सीमा मध्य प्रदेश से लगती है। छत्तीसगढ़ के सात जिलों की सीमा मध्य प्रदेश से लगती है। कौन-कौन? सूरजपुर, कोरिया, ये उत्तर कोरिया नहीं है, ये छत्तीसगढ़ का जिला है, मुंगेली, बिलासपुर, कबीरधाम, बलरामपुर, राजनांदगांव। ठीक है, राजस्थान के दस जिलों की सीमा उत्तर मध्य प्रदेश से लगती है। बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, झालावाड़, बारान, सवाई, सवाई माधोपुर, धौलपुर, कोटा, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, करौली। महाराष्ट्र के नौ जिलों की सीमा लगती है मध्य प्रदेश से। कौन कौन से? धुले, भुसावल, अमरावती, नागपुर, भंडारा, बुल्डाना, जलगांव, नंदुरबार, बार गोंदिया। गुजरात के दो जिलों की सीमा लगती है मध्य प्रदेश से, कौन कौन से हैं? बड़ोदरा और दाहोद। ठीक है, इनको भी आप लोग याद रख सकते हैं। राज्यों के साथ सर्वाधिक सीमा बनाने वाले मध्य प्रदेश के जिलों की बात करें तो अलीराजपुर की गुजरात से, नीमच की राजस्थान से, निवाड़ी की उत्तर प्रदेश से, अनूपपुर की छत्तीसगढ़ से, बैतूल की महाराष्ट्र से। आप सभी लोगों ने देख भी लिया कि मध्य प्रदेश के पांच राज्यों से घिरा हुआ है। मध्य प्रदेश का निकटतम बंदरगाह की बात करें तो मुंबई है, क्योंकि महाराष्ट्र पास में आपको देखने को मिलेगा। एक बात और आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसी भी देश से नहीं लगती है, बीचों बीच में है मध्य प्रदेश। ठीक है, इसीलिए तो आप लोग हृदय प्रदेश कह देते हैं ना। ठीक है, चलिए आगे और बात करते हैं हम लोग। मध्य प्रदेश ने राज्य स्थापना की 25वीं वर्षगांठ पर 1 नवंबर 1981 को राज्य पशु, पक्षी, वृक्ष आदि घोषित किए थे। बाद में समय समय पर राज्य खेल, राज्य मछली आदि को घोषित किए गए। ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया गया है। पूछ लेता है कि मध्य प्रदेश में राज्य पशु कब घोषित किया गया था, तो याद रखना है 1 नवंबर 1981 को राज्य पशु भी घोषित किया गया था, राज्य पक्षी भी घोषित किया गया था और राज्य वृक्ष भी घोषित किया गया था। और बाद में भी जो भी यहाँ के खेल हो गया या मछली हो गई, इन सबको बाद में जोड़ा गया। चलिए अब मध्य प्रदेश की प्रतीक पहले पहले हम लोग देख भी चुके हैं, लेकिन एक बार और विस्तार से हम लोग बात कर लेते हैं। राज्य पुष्प की बात करें तो लिली है, जिसे आप लोग लिलियम, लिलियम कैंडीमम भी कहते हैं। मुख्यतः जलवायु क्षेत्र शीतोष्ण एवं उपोष्ण जलवायु क्षेत्र मध्य प्रदेश में मुख्य क्षेत्र की बात करें तो लगभग संपूर्ण मध्य प्रदेश में पाई जाती है। उपयोग की बात करें तो औषधि निर्माण में इसका उपयोग होता है। अब बात करें राज्य नृत्य की, तो आप सभी को मालूम होगा राई। अगर आप मध्य प्रदेश में रहते हैं तो आप लोग देखते रहते होंगे, राई के बारे में काफ़ी सुनते रहते होंगे। राई बड़ी फेमस है मध्य प्रदेश में, ठीक है। बुंदेलखंड का प्रमुख लोक नृत्य भी है और मुख्यतः बुंदेलखंड में राई होती है। यहाँ लोगों की शादी में आप देखेंगे कुछ भी हो या ना हो, लेकिन राई जरूर होगी, समझ रहे हैं। विशेषता की बात करें तो श्रृंगार और सौर का सॉरी का सुंदर मेल होता है। प्रत्येक शुभ अवसर पर ये होती है। मुख्य पात की बात करें तो बेडनी और विदूषक इसमें शामिल होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा एक महिला होती है, बाकी ढोल वोल बजाते रहते हैं, और उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि वो चारों तरफ घूमती है, गोल गोल चक्कर लगाती है, उसी की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर हम राज्य पक्षी की बात करें तो आप सभी को मालूम है कि दूधराज है, जिसे आप लोग शाह बुलबुल भी कह देते हैं। इसे आप लोग टर्वी टर्फी फोन भी कह देते हैं। यह आपको देखने को मिलेगा उत्तर पश्चिम मध्य प्रदेश में, सैलाना और सरदारपुर सरदारपुर अभ्यारण्य में भी देखने को मिलेगा। मालवा में सर्वाधिक ये पाया जाता है, ठीक है।
अब बात करते हैं हम लोग राज्य के खेल के बारे में भी बात कर लेते हैं। राज्य खेल की बात करें तो मलखम्ब है। उज्जैन में मलखम्ब अकादमी आपको देखने को मिलेगी। ये भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है कि मलखम्ब अकादमी कहाँ है, तो उज्जैन में। उज्जैन में आप देखते हैं महाकाल मंदिर भी है। इसे ये डेट भी आपको याद रखनी चाहिए, 9 अप्रैल सन 2013 में ये घोषित किया गया था। अगर आपसे पूछे राज्य नाट्य के बारे में तो माच है, ये आपको मालवा क्षेत्र में देखने को मिलेगा। और इसकी विशेषता ये है कि पौराणिक गाथाओं गाथाओं और संस्कृति पर आधारित नाट्य है। अगर आपसे मछली के बारे में पूछे तो महासीर प्रजाति, जिसे आप लोग टोर प्यूटी टोरा भी कहते थे, नर्मदा नदी में आपको देखने को मिलेगी। सन 2000 में ये घोषित की गई थी। इस डेट को भी याद रखिए। अगर आपसे पूछे राज्य पशु के बारे में तो बारह सिंगा है, जिसे आप लोग रूस वर्ष दुआ उसेली भी कह देते हैं। ये आपका बेडरी प्रजाति का है और ये आपको देखने को मिलेगा कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मंडला में, ठीक है, विशेषतर। अगर आपसे पूछे राज्य वृक्ष की तो आप सभी को मालूम होगा कि बरगद है, इसे आप लोग फाइकस बैंगलेंसिस भी कहते हैं। ये औषधि निर्माण और उपचार का पौधा है और आप सभी को बता भी चुका हूँ कि हिंदू धर्म में काफ़ी पवित्र पेड़ भी है। और राज्य फसल की बात करें तो सोयाबीन है, इसे आप लोग ग्लाइसिन मैक्स भी कह देते हैं, ठीक है, मालवा क्षेत्र में काफ़ी पाया जाता है। और ये सोया प्रदेश इसीलिए तो कहते हैं कि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा होता है सोयाबीन। अगर आपसे राज्य फल के बारे में पूछे तो आम है, जिसे आप लोग मैंगी मैंगीफेरा इंडिका भी कह देते हैं। ये आपका मध्य प्रदेश में संपूर्ण क्षेत्र में मिलता है। आप लोग भी देखते रहते होंगे कि आम हर जगह मिलता है। आप लोगों को अचार, आम का अचार काफ़ी पसंद भी होगा। इसके बारे में वैसे भी हम लोग पीछे भी बात कर चुके हैं। मध्य प्रदेश का राजकीय चिन्ह है। मध्य प्रदेश में शासन ने राज्य स्थापना के उपरांत जो राजकीय प्रतीक चिन्ह अपनाया, उसमें भारत के राज्य राजकीय चिन्ह और स्थानीय विशेषताएं दोनों को आपको देखने को मिलेगी। इसमें आपको देखने को मिलेगा कि सबसे बाहर 24 स्तूप आकृति, इसके बाद एक वृत्त जो सतत तरक्की और विकास की असीम संभावना का द्योतक है। इस वृत्त के भीतर मध्य प्रदेश शासन और सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। साथ ही राज्य की प्रमुख फसलें गेहूं और धान की बालियां भी आपको देखने को मिलेगा। केंद्रीय वृत्त में अशोक स्तंभ की सिंह आकृति और राज्य वृक्ष बरगद को भी बरगद को भी दर्शाया गया है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना चाहिए। कुछ ये भी पॉइंट है। राज्य दिवस अगर आपसे पूछे तो 1 नवंबर को राज्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। मध्य पर्व भी कहते हैं आप लोग। मध्य प्रदेश की राजभाषा की आपसे बात करें तो हिंदी है और मध्य प्रदेश का गान है मेरा मध्य प्रदेश, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग।
और आगे क्या है आपका, मेरा मध्य प्रदेश नामक मध्य प्रदेश गान के रचयिता श्री महेश श्रीवास्तव हैं। ये क्वेश्चंस कई बार बन चुका है कि मेरा मध्य प्रदेश नामक मध्य प्रदेश का जो गान है इसके रचयिता कौन है, तो याद रखिए श्री महेश श्रीवास्तव जी, ठीक है। और 26 जुलाई 2000 सन 2011 को मध्य प्रदेश शासन ने मेरा मध्य प्रदेश को मध्य प्रदेश का गान घोषित किया था। और मध्य, श्री महेश श्रीवास्तव प्रमाण मध्य प्रदेश पुस्तक के लेखक भी हैं, तो इनसे एक अगर बुक के बारे में भी पूछ सकता है, ठीक है। महासीर मछली 16 सितंबर सन 2011 में महासीर मछली को राज्य में संरक्षण प्रदान किया गया था और सन 2012 में आई यू यू सी एन द्वारा विलुप्त घोषित किया गया है, ठीक है। और याद रखिए मध्य प्रदेश की तीन धरोहर विश्व धरोहर सूची में तीन साइटें शामिल हैं। कौन कौन सी? खजुराहो, ये इसे 1986 में शामिल किया गया था। अगर आपसे पूछे सांची तो इसे उन्नीस सौ नवासी में, और भीमबेटका सन 2003 में। इन तीनों डेटों को भी याद रखिए, कई बार आपका क्रम से लगाने के लिए आ भी जाता है, ठीक है। और याद रखिए मांडू अभी प्रस्तावित भी है, इसे अभी विश्व धरोहर सूची में नहीं जोड़ा गया है, ठीक है। मध्य प्रदेश की 16 अंतर्वर्ती जिले भी हैं जिनकी सीमा एक तरह से किसी भी राज्य को नहीं छूती है। इसमें आपको देखने को मिलेगा ग्वालियर, विदिशा, उज्जैन, धार, इंदौर, देवास, शाजापुर, सीहोर, भोपाल, रायसेन, होशंगाबाद, हरदा, नरसिंहपुर, दमोह, कटनी, जबलपुर, मंडला, उमरिया। इस राज्यों के इन जिलों की सीमा किसी भी राज्य से नहीं लगती है, ठीक है, याद रखिए। और बाकी ये map है, इसे आप लोग देखते रहिएगा, ठीक है। इस सब की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर डाल देंगे। और इस बुक्स को आप लोग खरीद लीजिए, मुझे लगता है कि बहुत अच्छी बुक्स लिखी गई है ये मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान, ठीक है, ये मुकेश माहेश्वरी के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। इसे भी आप लोग वहीं से इस चैप्टर को हमने लिया है। मध्य प्रदेश के उपनाम भी आपसे कई बार पूछ लेता है, आप भी जानते हैं, तो आप सभी को मालूम होगा कि हृदय प्रदेश भी कहते हैं, सेंट्रल इंडिया भी कह देते हैं, लघु भारत भी कह देते हैं, डायमंड स्टेट भी कह, कह देते हैं, यानी कि हीरा प्रदेश, सोया प्रदेश भी कह देते हैं, टाइगर प्रदेश भी कह देते हैं, नदियों का मायका भी कह देते हैं। इन सभी नामों के बारे में याद रखिए। मध्य प्रदेश की कुछ विशिष्ट राजधानियां भी कहलाती हैं, जैसे मध्य प्रदेश की राजधानी तो आप जानते होंगे भोपाल है। मध्य प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी ये पचमढ़ी को कहा जाता है। मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी इंदौर को कहा जाता है। मध्य प्रदेश की खेल राजधानी इंदौर, मध्य प्रदेश की कोयला राजधानी सिंगरौली, मध्य प्रदेश की संस्कार राजधानी आप संस्कार काफ़ी सुनते रहते होंगे, अपने परिवार में इस तरह के संस्कार हैं, समझ रहे? तो जबलपुर को, मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी सिंगरौली बेडन को, राज्य की मैगजीन राजधानी मैग्नीज, माफ करिए, राज्य की मैग्नीज राजधानी बालाघाट को, और राज्य की संगीत राजधानी मेहर को। इन सभी पॉइंटों को भी आप लोग अच्छे से याद रखिए, कई बार इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके पूछ लेता है। और याद रखिए यहाँ कुछ पॉइंट हैं, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। क्षेत्रफल में अगर बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर है। जनसंख्या में बात करें तो ये 2014 में पांचवें नंबर पर है, ठीक है। साक्षरता की बात करें तो 28वां नंबर है और राज्यों में 21वें नंबर पर है, यानी कि मध्य प्रदेश की कोई अच्छी स्थिति नहीं कह सकते हैं। लिंग अनुपात में बात करें तो 20वां है और राज्यों में बात करें तो 18वां है। देखिए आप कहेंगे कि 20वां और 18वां ये क्या है, तो केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाएंगे तो 20वें नंबर पर है और राज्यों में अगर बात करें तो 18वें नंबर पर है, ठीक है। एससी जनसंख्या की बात करें तो प्रथम नंबर पर है, माफ करिए एसटी, यानी कि सबसे जनजाति लोग, मतलब जनजाति कहाँ पाई जाती है, मध्य प्रदेश में। आप लोगों को देखते हैं, इसीलिए तो कई क्वेश्चंस भी पूछ लेता है ना इनसे, इनके बारे में भी आप लोग याद रखिए। यहाँ भी आपके कुछ पॉइंट हैं। भारत में मध्य प्रदेश की स्थिति क्या है, तो इनको भी आप लोग याद रखिए। मध्य प्रदेश में का क्षेत्रफल और आकार, अविभक्त अविभक्त मध्य प्रदेश और वर्तमान मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल। ये कहने का मतलब ये है कि आप समझिए जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग नहीं हुआ था उस समय की बात कर रहे हैं और ये वर्तमान की बात की जा रही है, ठीक है। तो जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग नहीं हुआ था उस समय मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना था, ये था चार लाख तैंतालीस हजार चार सौ चवालीस वर्ग किलोमीटर में, ठीक है। और आप देखेंगे अभी जो आप देखते हैं ना कि उत्तर से दक्षिण जो इसकी लंबाई है, क्या तब थी छत्तीसगढ़ जब इसमें शामिल था ग्यारह सौ सत्ताईस किलोमीटर, समझ रहे हैं आप लोग, और पूर्व से पश्चिम थी नौ सौ छियानवे। लेकिन छत्तीसगढ़ के अलग होने के बाद उत्तर से दक्षिण में फैला हुआ है छह सौ पाँच किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम आठ सौ सत्तर किलोमीटर। ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। भारत की अक्षांशीय दृष्टि से उत्तरी गोलार्ध और देशांतरीय दृष्टि से पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है। मध्य प्रदेश की भी यही अवस्थिति है। आप जानते हैं कि देखिए ए अक्षांश हो गई, ए आपकी देशांतर हो गई, यहाँ है मध्य प्रदेश, ए माफ करिए भारत, भारत यहाँ होगा तो मध्य प्रदेश भी यहीं होगा, ठीक है। तो ये पूर्वी और उत्तरी गोलार्ध में है आपका भारत, ठीक है। और मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति की बात करें तो ये आपका अविभक्त यानी कि छत्तीसगढ़ अलग होने से पहले की स्थिति है। ये आपका सत्रह डिग्री छियालीस मिनट से बीस डिग्री ये आपका 30 मिनट उत्तरी अक्षांश था और चौहत्तर डिग्री उनसठ मिनट से चौरासी डिग्री इक्यावन मिनट पूर्वी देशांतर में फैला हुआ था, ठीक है। लेकिन अभी वर्तमान की स्थिति बात करें तो 21 डिग्री 6 मिनट से 26 डिग्री 30 मिनट उत्तरी अक्षांश, और ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लेगा आपसे, इंटरव्यू में भी इस तरह का क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। और चौहत्तर डिग्री उनसठ मिनट से बयासी डिग्री छियासठ मिनट पूर्वी देशांतर में फैला हुआ है, ठीक है। इसको भी आप लोग याद रखिए। यहाँ आप लोग देख लीजिए, इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है कि सबसे उत्तर में कौन सा जिला है, तो यह है मुरैना, ठीक है। और पश्चिमोत्तर जिला की अगर पूछे तो आपसे अलीराजपुर, और दक्षिणतम जिले की तो बुरहानपुर, और पूर्वोत्तम जिले की तो सिंगरौली, ठीक है। इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। देखिए ये हमारा प्यारा भारत। अब आप जानते हैं कि लद्दाख भी एक बन चुका है केंद्र शासित प्रदेश, एक जम्मू कश्मीर, ठीक है, इस तरह से। और ये है आपका बीच में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की भारत में केंद्रीय स्थिति बीच में है, ठीक है। ये आप पूर्वी देशांतर देख रहे हैं, ये आप पूर्वी देश, ये अक्षांश है, ठीक है। इस तरह से आप देख सकते हैं। मध्य प्रदेश के पूर्व में और पश्चिम भाग में लगभग 34 मिनट का अंतर है। आप समझ रहे हैं कि मध्य प्रदेश के अगर आप देखिए, ये है आपका, मान लीजिए ये है आपका पश्चिम और पूर्व, तो याद रखिए यहाँ और यहाँ में अंतर कितना है, 34 मिनट का, ठीक है, याद रखिए। कर्क रेखा पर मध्य प्रदेश के 14 जिलों से गुजरती है, ये भी कई बार पूछ लेता है। आपसे एक क्वेश्चन मैं पूछता हूँ कि भारत के कितने राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है, ये आप लोग बताइए नीचे कमेंट में सर्च करके। लेकिन कर्क रेखा मध्य प्रदेश के 14 जिलों से गुजरती है, ये भी कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। भारत की मध्याह्न रेखा बयासी दशमलव पाँच डिग्री एकमात्र सिंगरौली जिले से गुजरती है, जिसे आप लोग मानक रेखा भी कह देते हैं। ये क्वेश्चन कई बार बन चुका है कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं मध्य प्रदेश में, उन्हें के क्वेश्चंस पेपर पुराने उठा के देखिए, आप लोगों को मालूम चल जाएगा। पूछ लेता है कि मानक समय रेखा किस जिले से गुजरती है मध्य प्रदेश के, तो सिंगरौली से, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग, क्या पूछ रहा है, पृथ्वी का केंद्र बिंदु किसे माना जाता है, तो ये है मंगलनाथ उज्जैन में, ठीक है। अखंड भारत का केंद्र बिंदु अगर आपसे पूछे तो ये बरसाली बैतूल में। आप अविभक्त भारत का केंद्र बिंदु तो कनौदी कटनी में। वर्तमान भारत का केंद्र बिंदु विदिशा में। मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु सागर में, ठीक है। एक बार फिर से याद कर लीजिए, पृथ्वी का केंद्र बिंदु मंगलनाथ उज्जैन में, अखंड भारत का केंद्र बिंदु बरसाली बैतूल में, अविभक्त भारत का केंद्र बिंदु कनौदी कटनी, वर्तमान भारत का केंद्र बिंदु विदिशा, मध्य प्रदेश केंद्र का बिंदु ए सागर, ठीक है। मध्य प्रदेश से लगा सबसे बड़ा राज्य की बात करें तो क्षेत्रफल में राजस्थान है, और आप जानते हैं कि राजस्थान क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है, और उसके बाद मध्य प्रदेश का नंबर आता है, उसके बाद आप देखेंगे महाराष्ट्र का नंबर आता है, ठीक है। मध्य प्रदेश से लगा सबसे बड़ा राज्य की बात करें तो जनसंख्या में उत्तर प्रदेश है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या भारत में किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। भोपाल, भोपाल से दूरस्थम जिला कौन सा है? सिंगरौली है, इसको भी आप लोग याद रख सकते हैं। भोपाल से सटे पांच जिले हैं, गुना, विदिशा, रायसेन, श्योपुर और राजगढ़। सर्वाधिक अंतरराज्यीय सीमा वाला जिला नीमच, ठीक है, इसको भी आप लोग याद रख सकते हैं। यहाँ आपके कुछ पॉइंट हैं, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। ये तो भारत के बारे में हो गया, ये मध्य प्रदेश के बारे में हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आपको काफ़ी मध्य प्रदेश के बारे में भी मालूम चलेगा और भारत के बारे में। तो विश्व का दक्षिणतम एशियाई देश है भारत, और उत्तरी गोलार्ध पूर्वी देशांतर में देखने को मिलेगा। भारत आपको मध्य प्रदेश भारत का केंद्रीय प्रदेश भी है। और याद रखिए विश्व का क्षेत्रफल में सातवें नंबर पर है भारत, ठीक है। कितना है क्षेत्रफल? बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। विश्व का क्षेत्रफल है two point four two percent, यानी कि दो दशमलव बयालीस परसेंट भूभाग है, ठीक है। अगर आपसे मध्य प्रदेश की बात के पूछे तो मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर है, पहले नंबर पर राजस्थान। इसका क्षेत्रफल कितना है मध्य प्रदेश का? तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर, ठीक है। इजराइल से सत्रह गुना बड़ा है, श्रीलंका से पाँच गुना बड़ा है मध्य प्रदेश। भारत के क्षेत्रफल का नौ दशमलव अड़तीस प्रतिशत है मध्य प्रदेश। और याद रखिए अगर भारत के बारे में पूछे तो विश्व में दूसरे नंबर पर है जनसंख्या के मामले में, ठीक है, यानी कि विश्व की जनसंख्या का सोलह दशमलव सात प्रतिशत भारत में अकेली पाई जाती है। आप जानते हैं चाइना पहले नंबर पर है विश्व में जनसंख्या के मामले में, और अगर मध्य प्रदेश की पूछे तो पांचवें नंबर पर है, ठीक है, विश्व में उन्नीसवां क्रम में, ठीक है। अगर देशों का बना दिया जाए मध्य प्रदेश को भी तो उन्नीसवें नंबर पर पहुंच जाएगा। भारत की जनसंख्या का पाँच दशमलव निन्यानवे प्रतिशत भाग मध्य प्रदेश में रहती है, ठीक है। अगर आपसे अक्षांश के बारे में पूछे तो आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री, मान लीजिए, देखिए ये है, ठीक है, तो यहाँ से लेकर आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश में फैला हुआ है। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो इक्कीस डिग्री छः मिनट से पच्चीस डिग्री, माफ करिए छब्बीस, ठीक है, छब्बीस डिग्री तीस मिनट। और अगर आपसे पूर्वी देशांतर की बात करें तो भारत कितने में है? अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे मध्य प्रदेश की बात करें तो चौहत्तर डिग्री उनसठ मिनट से बयासी डिग्री छियासठ मिनट पूर्वी देशांतर, इनको भी आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है।
जो आप देखेंगे साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश भारत को लगभग दो दोनों के मध्य से गुजरता है, जिसे आप लोग कर्क रेखा कह देते हैं, ठीक है। और ये मध्य प्रदेश के में भी आपको लगभग मध्य प्रदेश के बीचों से गुजरते हुए देखने को मिलेगा। चार भौतिक प्रदेश होते हैं मध्य भारत में, हिमाचल पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का वैशाल मैदान देखने को मिलेगा, मरुस्थलीय प्रदेश और दक्षिणी प्रायद्वीप। और अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो इसमें मध्य उच्च प्रदेश, सतपुड़ा मैकल सैडी और बघेलखंड का पठार। अगर आपसे ये भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है कि सर्वोच्च चोटी कौन सी है, तो भारत की आप जानते हैं कि केटू है, पाक अनाधिकृत कश्मीर, इसकी ऊंचाई है छः हज़ार, माफ करिए आठ हज़ार छः सौ ग्यारह। और विश्व में आप जानते हैं माउंट एवरेस्ट है, ठीक है। तो याद रखिए केटू हमारा हिस्सा है, ये मत छोड़ दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ आप लोग देखें, अगर मध्य प्रदेश की पूछे तो आपको धूपगढ़ है, इसकी ऊंचाई है तेरह सौ पचास मीटर, महादेव सैंडी में देखने को मिलेगा सतपुड़ा पर्वत पर। इसको भी याद रखिए, कई बार क्वेश्चन MP psc में भी आ चुका है और एमपी के बाकी एग्जामों में भी आ चुका है। और निम्नतम स्थल की आपसे अगर पूछे तो नर्मदा भ्रंश घाटी क्षेत्र मध्य प्रदेश में, यही आपका मध्य प्रदेश का भी है, भारत का भी है। प्राचीनतम पर्वतमाला की अगर पूछे तो भारत में अरावली है, विश्व की प्राचीनतम पर्वतमाला भी है। और अगर मध्य प्रदेश से आपसे पूछे तो विंध्याचल है। नवीनतम पर्वतमाला की अगर आपसे पूछे तो भारत का हिमालय है और मध्य प्रदेश का सतपुड़ा है। निकटतम द्वीपीय देश की बात करें तो श्रीलंका है और यहाँ भी श्रीलंका आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सीमा पर स्थित देश की बात करें तो आप सभी लोग जानते होंगे कि सर्वाधिक सीमा बांग्लादेश से लगती है हमारी चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। और आपको मालूम होगा कि हमारी सीमा आपकी श्रीलंका से भी लगती है, पड़ोसी है, जल के द्वारा, पाक जल डमरू के द्वारा लोग अलग होते हैं। आपकी जम्मू कश्मीर की सीमा आप देखते हैं पाकिस्तान से भी लगती है हमारी सीमा, अफगानिस्तान से भी लगती है, चाइना से भी लगती है, नेपाल से भी लगती है, भूटान से भी लगती है, बांग्लादेश से भी लगती है, म्यांमार से भी लगती है, ठीक है। तो इन सभी को भी आप लोग याद रख सकते हैं। और मध्य प्रदेश की सीमा की बात करें तो ये राज्य पांच राज्यों से लगती है, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसी देश से नहीं लगती है और सबसे ज़्यादा सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त की, की बात करें तो सबसे पहले अरुणाचल किबिथू में होता है और सबसे अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो सिंगरौली में देखने को मिलेगा, ठीक है। और अगर सूर्योदय एवं सूर्यास्त की बात करें सबसे बाद में तो राजस्थान जैसलमेर में सबसे बाद में देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश की बात करें तो अलीराजपुर में है। सबसे पहले सूर्योदय किस राज्य में होता है तो आपको देखने को मिलेगा। और सूर्यास्त की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले उगेगा और सबसे पहले डूबेगा, ठीक है। और मध्य प्रदेश की अगर आपसे बात करें तो सिंगरौली में, और सूर्यास्त, सूर्योदय और सूर्यास्त सबसे बाद में कहाँ उगता है? राजस्थान जैसलमेर में। और सबसे बाद में कहाँ डूबता है? एक तरह से आप कहिए सबसे राजस्थान जैसलमेर में, और अलीराज में पुर में सबसे बाद में मध्य प्रदेश की बात करें, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप लोग याद रख सकते हैं। मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा सबसे छोटा, इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछ लेता है, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर बात करें तो संभाग आपका जबलपुर है, ठीक है, और सबसे छोटा कौन सा है? शहडोल। क्वेश्चन किस तरह का आएगा? क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? जबलपुर। सबसे छोटा कौन सा है? शहडोल। अगर आपसे पूछे जिला तो सबसे बड़ा जिला छिंदवाड़ा है और सबसे छोटा निवाड़ी। अगर आपसे पूछे जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? इंदौर, और सबसे छोटा शहडोल। जिला की अगर आपसे पूछे तो इंदौर सबसे बड़ा है, निवाड़ी सबसे छोटा है। अगर तहसील की पूछे जनसंख्या के हिसाब से तो इंदौर। अब आपसे पूछे कि वन बेल्ट सबसे ज्यादा कहाँ है? खंडवा में, सबसे कम होशंगाबाद में। अगर आपसे राष्ट्रीय उद्यान की पूछे कि सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? कान्हा किसली, ये मंडला बालाघाट में देखने को मिलेगा। अगर आपसे सबसे छोटा पूछे तो जीवाश्म उद्यान शाहपुर पुरा डिंडोरी में। सबसे बड़े अगर बांध की अगर आपसे पूछे तो इंदिरा सागर पुनासा डैम, ये आपका मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा बांध है। अगर आपसे पूछे कि सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो आपको मालूम होना चाहिए धूपगढ़, इसकी ऊंचाई कितनी है? 1350 मीटर। सबसे निचली घाटी कौन सी है? नर्मदा सोन घाटी। सबसे बड़ा नगर कौन सा है मध्य प्रदेश में? इंदौर। सर्वाधिक लंबी नदी कौन सी है मध्य प्रदेश में? नर्मदा, इसकी लंबाई कितनी है? 1312 किलोमीटर। सर्वाधिक लंबा सड़क पुल कौन सा है? तवा पुल, ये होशंगाबाद बाबई में देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि जनसंख्या जनघनत्व के मामले में सबसे बड़ा जिला कौन सा है मध्य प्रदेश में? भोपाल। सबसे छोटा डिंडोरी। अगर आपसे पूछे कि विधानसभा क्षेत्र सबसे ज्यादा कहाँ है? जबलपुर में, 9, ठीक है। और उमरिया, अनूपपुर, हरदा, अशोकनगर, डिंडोरी में, इसमें दो दो है, ठीक है, याद रखिए। साक्षरता की पूछे तो सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा जबलपुर में और सबसे कम अलीराजपुर में। अगर आपसे लिंगानुपात की पूछे तो सबसे ज्यादा बालाघाट में, सबसे कम भिंड में, ठीक है। तापमान की अगर आपसे पूछे तो सबसे कम तापमान शिवपुरी में, सबसे ज्यादा गंजबासौदा विदिशा में। सिंचाई की अगर पूछे तो सबसे ज्यादा सिंचाई ग्वालियर में होती है, सबसे कम डिंडोरी में। अगर आपसे वर्षा के बारे में पूछे तो सबसे ज्यादा वर्षा पचमढ़ी महादेव पर्वत में होती है, 199 सेंटीमीटर, और भिंड में सबसे कम वर्षा होती है 55 सेंटीमीटर। ये भी आप लोग याद रखिए, कई बार इस तरह के भी क्वेश्चंस आ जाता है।
क्या जाता है इस तरह की भी। ये देख लीजिए, कनौदी मनोहर गांव केचियू पहाड़ी धीमखेड़ा तहसील जिला कटनी में स्थित कनौदी को भौगोलिक रूप से भारत को भारत का केंद्र बिंदु माना जाता है। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की प्रेरणा से एसपी चक्रवर्ती ने 1956 में यहाँ शोध किया था। करौंदी का नाम नामकरण डॉक्टर मनमोहन नाम माफ करिए राम मनोहर लोहिया के नाम पर मनोहर गांव कर दिया गया था। तो इसको भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं, अब बात कर लेते हैं कि मध्य प्रदेश के प्रमुख एक तरह से सामान्य प्रमुख जानकारी जो भी है, जिले की बात करें, वर्तमान में जिले कितने हैं याद रखिए। इसके लिए आप लोग करंट से जुड़े रहिए, बदलते रहेंगे, कभी भी आप देखते हैं कि नया जिला बन जाता है तो याद रखिए बावन है, ठीक है। तहसीलों की बात करें तो ये भी तहसील भी बदलती रहती हैं, ठीक है। तो इनके बारे में आप लोग करंट से अपडेट होते रहना, ठीक है। विकास खंड की बात करें तो तीन सौ तेरह, आदिवासी विकास खंड नवासी, नगर ये 2011 की जनगणना के अनुसार है चार सौ छिहत्तर, वन ग्राम नौ सौ पच्चीस, आबाद ग्राम बावन हज़ार एक, बावन हज़ार एक सौ सत्रह, और यहाँ आपको देखने को मिलेगा राजस्व ग्राम ये आपको तिरपन हज़ार सात सौ अड़तीस, कुल ग्राम चौवन हज़ार नौ सौ तीन, नगर निगम सोलह, नगर पालिकाएँ अंठानवे, नगर पंचायत दो सौ बहत्तर, ग्राम पंचायत बाईस हज़ार आठ सौ बारह। एक देखिए बदलते रहते हैं, इसलिए करंट से जुड़ना आप लोगों को जरूरी है। जनपद पंचायत तीन सौ तेरह, जिला पंचायत इक्यावन, छावनी बोर्ड पाँच, छावनी बोर्ड पाँच, और जॉन आईजी पुलिस ये ग्यारह हैं, रेंज डीआईजी पुलिस पंद्रह, कंट्रोल रूम तिरपन, पुलिस थाने ग्यारह सौ एक, पुलिस चौकियाँ पाँच सौ उन्यासी, पुलिस उप संभाग एक सौ पचासी, पुलिस जिले बावन, लोकसभा सीटें उनतीस, राज्यसभा सीटें ग्यारह, विधानसभा सीटें दो सौ तीस। और आप कहेंगे कि एक क्या है, देखिए एंग्लो इंडियन का अगर कम प्रतिनिधित्व नहीं होता है तो एक को मनोनीत कर लिया जाता है। निर्वाचित महिला विधायक की बात करें पंद्रहवीं विधानसभा की तो सत्रह देखने को मिलेगी, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है, समझ रहे हो आप लोग, तो आप लोगों को इसके बारे में भी मालूम होना चाहिए। कुल जनसंख्या की अगर आपसे बात करें कितनी कुल, कुल जनसंख्या है, तो कुल जनसंख्या है यहाँ मध्य प्रदेश की सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ नौ। पुरुषों की जनसंख्या कितनी है, इसमें से पुरुषों की जनसंख्या है तीन करोड़ छिहत्तर लाख बारह हज़ार तीन सौ छः। स्त्री की कितनी है, स्त्रियों की यानी कि महिलाओं की तीन करोड़ पचास लाख चौदह हज़ार पाँच सौ तीन। ग्रामीण कितने इसमें हैं, पाँच करोड़ पच्चीस लाख सत्तावन हज़ार चार सौ चार, ठीक है।
और नगरीय कितना है? दो करोड़ उनहत्तर हज़ार चार सौ पाँच। अनुसूचित जाति कितनी है? पंद्रह दशमलव साठ प्रतिशत। अनुसूचित जनजाति कितनी है? इक्कीस दशमलव दस प्रतिशत। इस तरह के क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है। इनमें आप देखें कुल कार्यशील जनसंख्या कितनी है, तो ये आपको देखने को मिलेगा तीन करोड़ पंद्रह लाख चौहत्तर हजार एक सौ तैंतीस, यानी कि काम करते हैं यहाँ के लोग तैंतालीस दशमलव पचास प्रतिशत। अगर साक्षरता की बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार, तो कुल साक्षरता है यहाँ एक तरह से ये साक्षरता चार करोड़ अड़तीस लाख इक्यावन हज़ार एक सौ चौंसठ। पुरुषों की बात करें तो इसमें दो करोड़ इक्यावन लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ अट्ठाईस व्यक्ति पढ़े लिखे हैं लोग, ठीक है। स्त्री की बात करें तो स्त्री में आपको देखने को मिलेगा सब एक करोड़ उन्यासी हज़ार उन माफ करिए उन्यासी लाख उन्नीस उन्यासी हज़ार नौ सौ इकतालीस महिलाएं पढ़ी लिखी हैं। इसमें आप ग्रामीण भी देख सकते हैं, दो करोड़ अट्ठासी लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ छियासी लोग पढ़े लिखे। नगर की बात करें तो एक करोड़ अड़तालीस हज़ार माफ करिए अड़तालीस लाख छत्तीस हज़ार एक सौ तिरासी लोग पढ़े लिखे हैं। इस तरह के भी आप लोग याद रखा कीजिएगा। ये शासकीय शैक्षिक संस्थाओं की संख्या भी आपसे अगर पूछ सकता है तो याद रखिए, इसके लिए भी आपको करंट से जुड़ा रहना होगा, ठीक है। प्रारंभिक अगर हम लोग शिक्षण संस्थाओं की बात करें तो इक्यासी हज़ार तीन सौ नवासी हैं। माध्यमिक विद्यालय की बात करें तो तीस हज़ार तीन सौ अठारह, उच्चतर माध्यमिक विद्यालय चार हज़ार तीन सौ सत्ताईस, हाई स्कूल चार हज़ार नौ सौ सात, शासकीय महाविद्यालय चार सौ उनहत्तर, कुल महाविद्या महाविद्यालय शासन शासकीय पैसा प्लस अशासकीय तेरह सौ तिरानवे, कुल तकनीकी शिक्षण संस्थाएं शासकीय और अशासकीय आठ सौ पंद्रह, तकनीकी शिक्षण संस्थाएं शासकीय छः सौ छिहत्तर हैं। स्वास्थ्य सेवाओं की बात करें आप लोगों से, वैसे इसके लिए मुझे लगता है कि छोड़ देना चाहिए, लेकिन फिर भी आप लोग देख लीजिएगा क्योंकि करंट वाले करंट में जो भी रहेगा उसे हम लोग करंट में देख लेंगे, ठीक है। तो इन्हें आ, आप लोग यहाँ देख सकते हैं, लेकिन हम लोग वही बात करेंगे, ठीक है। तो ये क्या है कि ये मुझे लगता है कि ज़्यादा महत्वपूर्ण भी नहीं है, समझ रहे हैं आप लोग। सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस आप लोग जानते हैं ना, जो आप कोटा लेते हैं, तो उचित मूल्य की दुकानों की संख्या चौबीस हज़ार पचासी है। उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से वितरण सामग्री, ये भी आप लोग देख लीजिए। कुल खाद्यान्न इसमें आप देखेंगे मिलियन टन में है, ठीक है, दो लाख नब्बे हज़ार एक सौ तिरपन मिलियन टन। दाल देख सकते हैं, नमक भी, मिट्टी का तेल, केरोसिन मिलता है ना, उन्हीं की बात कर रहे हैं।
इनमें आप लोग स्वर्ण ग्रामीण विकास कार्यक्रम स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज योजना के अंतर्गत कुल लाभान्वित धारी धारी एक हज़ार में है, पाँच सौ उन्यासी है। अनुसूचित जाति में देखने को मिलेगी चौदह हज़ार, अनुसूचित जनजाति में सत्रह हज़ार, महिला हित ग्राही की बात करें तो इसमें पैंतीस हज़ार, ठीक है। एफ सी आपसे पूछेगा नहीं डायरेक्ट। ए आंगनबाड़ी है, इसमें भी मुझे लगता है कि इसमें इसमें भी याद रखिए वो करंट के लिए मुझे लगता है करंट में ही आपको पढ़ना होगा। क्या करना होगा? करंट में ही पढ़ना होगा, क्योंकि इसमें और मुझे लगता है कि इसमें एक तरह से कोई महत्वपूर्ण कृषि जोत को भी आप लोग देख सकते हैं। कृषक जोतों की संख्या हज़ार में, ये आपको देखने को मिलेगा आठ हज़ार आठ सौ तिहत्तर, ठीक है। कृषक जोतों का क्षेत्रफल की बात करें हेक्टर में तो पंद्रह हज़ार आठ सौ छत्तीस, कृषक जोतों का औसत आकार हेक्टर में एक दशमलव अठहत्तर, ठीक है। इसे भी आप लोग देख सकते हैं। यहाँ आप लोगों के लिए कुछ पॉइंट हैं, इन्हें आप लोग जरूर देखिए। क्या कहा जा रहा है? क्षेत्रफल एवं जनसंख्या, ये जनगणना 2011 के अनुसार है। ये भारत हो गया, ये मध्य प्रदेश हो गया, ठीक है। तो भूगोल, भौगोलिक क्षेत्रफल, भौगोलिक क्षेत्रफल की बात करते हैं, ये वर्ग किलोमीटर में है, याद रखिए। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। अगर भारत से आपसे पूछे तो बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, इसे याद रखिए। और कुल जनसंख्या की बात करें तो आप भारत की अगर, अगर आपसे मध्य प्रदेश की पूछ रहा है तो ये है आपकी सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ नौ। अगर आपसे उसकी पूछ रहा है भारत की तो लगभग एक सौ इक्कीस करोड़ के करीब है, ठीक है। पुरुषों की भी इसमें देख सकते हैं, पीछे भी हम लोगों ने देख ली है। जनसंख्या घनत्व की बात करें तो प्रति वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या घनत्व कहने का मतलब होता है कि दो किलोमीटर में या कितने लोग निवास कर रहे हैं। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो दो सौ छत्तीस आपको देखने को मिलेगा, यानी कि आप लोग इस तरह से भी याद रख सकते हैं, दो into two into three, Hindi English दोनों बोल देता हूँ, बराबर सिक्स, तो इन सबको जोड़ दीजिए दो तीन छः, इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। अगर भारत की आपसे पूछे तो याद रखना है आपको तीन सौ बयासी है, ठीक है। अब आपसे पूछे दस वर्षीय जनसंख्या वृद्धि दर की, यानी कि 2011 की जनगणना और 2000, माफ करिए 2001 और 2011 की जनगणना के बीच कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है, तो मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा बीस दशमलव तीन प्रतिशत और भारत की रही है सत्रह दशमलव सात प्रतिशत। पुरुष स्त्री अनुपात की अगर पूछे आपसे तो लिंग अनुपात पूछ रहा है, ठीक है। लिंग अनुपात का मतलब होता है कि एक हज़ार पुरुषों पर कितनी महिलाएं, तो मध्य प्रदेश में है नौ सौ इकतीस यानी कि आप समझिए कि पुरुषों से कम महिलाएं हैं मध्य प्रदेश में, 931 महिलाएं हैं कुल। और भारत की अगर आपसे पूछे तो 943 है, ठीक है। कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या की बात करें तो प्रतिशत में है तो सबसे ज़्यादा ग्रामीण क्षेत्र में ग्रामीण क्षेत्र में लोग पाए जाते मतलब निवास करते हैं बहत्तर दशमलव सैंतीस। और भारत की अगर पूछें आपसे तो अड़सठ दशमलव नौ। इसलिए आप देखते हैं ना कि ग्रामीण जनसंख्या सबसे ज़्यादा भारत में है, ठीक है, सब जगह। कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या की बात करें तो सत्ताईस दशमलव तिरसठ प्रतिशत मध्य प्रदेश के लोग नगरों में रहते हैं। और भारत की बात करें तो इकतीस दशमलव दो प्रतिशत, ठीक है। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की संख्या बात करें तो मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या में पंद्रह दशमलव साठ प्रतिशत लोग अनुसूचित जाति के हैं। और भारत की बात करें तो इसमें सोलह दशमलव साठ प्रतिशत लोग भारत की जनसंख्या में अनुसूचित जाति की संख्या है। अगर आपसे अनुसूचित जनजाति की पूछे तो ये है आपकी इक्कीस दशमलव दस प्रतिशत मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या में हिस्सा है अनुसूचित जनजाति का। अगर भारत की बात करें तो आठ दशमलव साठ है, ठीक है, ये भी याद रखिए आप लोग, ठीक है। ये आपकी 2011 की जनगणना के अनुसार है कि कुल कार्यशील जनसंख्या कितनी है, इन्हें आप देख सकते हैं, ठीक है, प्रतिशत में दिया गया है। कृषक कितने हैं, पारिवारिक उद्योग कर्मी कितने हैं। साक्षरता आप लोग 2011 की जनगणना के अनुसार याद रखिए। मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा कुल कुल साक्षरता है, पढ़े लिखे लोग कितने हैं, उनहत्तर दशमलव तीस प्रतिशत। और भारत की बात करें तो तिहत्तर प्रतिशत, यानी कि भारत काफ़ी आगे है। पुरुषों में आप देखेंगे तो आप जानते हैं कि पितृसत्ता यानी कि पुरुषवादी एक सोच है, तो पुरुषों में ज़्यादा देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश में अस्सी दशमलव नब्बे प्रतिशत पुरुष पढ़े लिखे हैं। और भारत में बात करें तो अठहत्तर दशमलव सत्तर स्त्रियों में कम है, उनसठ दशमलव बीस प्रतिशत। और भारत की बात करें तो इसमें चौंसठ दशमलव साठ प्रतिशत। ग्रामीण क्षेत्र में आप सभी जानते हैं कि कम पढ़े लिखे लोग होते हैं, तिरसठ दशमलव नौ प्रतिशत लोग ग्रामीण क्षेत्र के पढ़े लिखे हैं मध्य प्रदेश में। और भारत की बात करें तो सड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत। नगरीय क्षेत्र की बात करें तो बयासी दशमलव आठ प्रतिशत लोग पढ़े लिखे हैं। आप अगर नगर में रहते हैं तो पढ़ा पढ़ाई लिखाई पर विशेष जोर देते हैं। और भारत की बात करें तो चौरासी दशमलव एक प्रतिशत, ठीक है, ये आप देख ही चुके हैं, ठीक है। बताइए, इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछ लेता है। अब आता है आपके लिए मध्य प्रदेश का पुनर्गठन। क्या आता है? मध्य प्रदेश का पुनर्गठन।
तो इसे भी आप लोग देख लीजिए, इससे भी कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं और मुझे लगता है कि इस तरह की जानकारी आपको यहाँ भी मालूम होना चाहिए कि मध्य प्रदेश का आखिर कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ तक पहुँचे, समझ रहे हैं आप लोग। तो मध्य प्रदेश के पूर्व गठन, पूर्व मध्य प्रदेश का नाम क्या था? मध्य भारत के नाम से आप लोग जानते थे। पुनर्गठन एक की बात करें तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में चार राज्यों को मिलाकर मध्य प्रदेश बनाया गया था, ये भी आप लोगों को मालूम होगा। और मध्य प्रदेश में संभाग की अगर बात करें हम लोग, और याद रखिए इससे आगे आप जाएंगे एक नवंबर सन 2000 में छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया गया था मध्य प्रदेश से। अभी करंट की बात करें तो मध्य प्रदेश में दस संभाग देखने को मिलेंगे और मध्य प्रदेश में जिले देखने को मिलेंगे बावन जिले देखने को मिलेंगे। आगे भी नए नए जिले गठन होते रहेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि उन्नीस सौ छप्पन से पूर्व क्या स्थिति थी मध्य प्रदेश की, समझ रहे हैं आप लोग। तो स्वतंत्रता के समय में मध्य प्रदेश नाम से कोई राज्य अस्तित्व में नहीं था, ये आप लोग याद रखिए। उन्नीस सौ सैंतालीस में राज्यों की जो श्रेणियां बनी उसमें पार्ट ए में सी पी बरार और पार्ट बी में मध्य भारत प्रांत, पार्ट सी में मध्य प्रदेश और भोपाल राज्य शामिल थे। इन सभी को मिलाकर आगे मध्य प्रदेश बनाया गया था। चूंकि सीपी बरार बरार की राजधानी नागपुर थी, अतः मध्य प्रदेश के गठन के पूर्व यही प्रदेश की राजधानी मानी जाती है, इसको भी आप लोग याद रख सकते हैं। अब बात करते हैं सीपी बरार बरार की, तो दो नवंबर सोलह अठारह सौ इकसठ को केंद्रीय प्रांत सेंट्रल प्रोविंस के रूप में गठित प्रदेश की ही प्रदेश ही स्वतंत्रता के समय तक मुख्य मध्य प्रदेश था। यह वास्तव में आप वास्तव वस्तुता न्यायिक कमीशनी क्षेत्र था जिसका प्रमुख कमिश्नर हुआ करता था, ठीक है। उन्नीस सौ इक्कीस में इसे राज्यपाल प्रांत बना दिया गया था, गवर्नर्स प्रोविंस के रूप दिया गया था। जब हैदराबाद रियासत से बरार लेकर इसमें मिलाया गया तो उन्नीस सौ छत्तीस इसका नाम सीपी प्रोविंस एंड बरार रखा गया। उन्नीस सौ सैंतालीस में सीपी बरार पार्ट ए में शामिल राज्य था जिसमें छत्तीसगढ़, विदर्भ, महाकौशल शामिल थे। इसकी राजधानी हुआ करती थी नागपुर। इसके प्रथम अगर मुख्यमंत्री की बात करें तो पंडित रविशंकर शुक्ल हुआ होते थे और राज्यपाल की अगर आपसे बात करें तो श्री ई राघवेंद्र राव थे। इन्हें भी आप लोग याद रख सकते हैं। अब आपसे पूछ, सेंट्रल प्रोविंस दो नवंबर अठारह सौ इकसठ को स्थापित हुआ था। इसमें सागौर, नरबोड़ा और नागपुर प्रांत शामिल थे, ठीक है। और सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार की अगर बात करें तो उन्नीस सौ छत्तीस में बना था, उन्नीस सौ पचास तक अस्तित्व में रहा। सेंट्रल प्रोविंस और बरार से मिलकर बना था। बरार हैदराबाद रियासत से लीज पर लिया गया था, ठीक है। इसे भी आप लोग याद रखिए।
मध्य भारत की बात करें तो मध्य भारत प्रांत पार्ट बी में शामिल था और 22 अप्रैल 1948 को 25 रियासतों के साथ यह अस्तित्व में आया था। इसकी राजधानी छः साढ़े छः माह ग्वालियर और साढ़े पाँच माह इंदौर रहती थी। ठीक है, 1946 से 48 की अवधि में यहाँ निर्वाचित मंत्रिमंडल ने शासन किया, जिसके प्रमुख थे लीलाधर जोशी। 1956 में राज्य पुनर्गठन के समय तखत मल जैन मध्य प्रदेश मध्य भारत के मुख्यमंत्री थे। याद रखिए, मध्य प्रदेश के नहीं, मध्य भारत के। 1947 से 1956 मध्य हमारा प्रदेश मध्य भारत के रूप में पहचाना जाता था। ठीक है, अब बात करते हैं विंध्य प्रदेश की। तो 1947 में भारत की स्वतंत्रता के बाद बुंदेलखंड और बघेलखंड की 38 रियासतों को मिलाकर विंध्य प्रदेश पार्ट सी का निर्माण हुआ। मार्च 1948 की बात है। इस राज्य को रीवा और बुंदेलखंड को दो इकाइयों के रूप में रखा गया और जिनके राज्य प्रमुख रीवा के महाराज मार्तंड सिंह देव नियुक्त हुए थे। उस समय कप्तान अवधेश प्रताप सिंह और श्री कामता प्रसाद सक्सेना के नेतृत्व में बघेलखंड बुंदेलखंड में मंत्रिमंडल भी बने थे। जुलाई जुलाई 1938 में दोनों सरकारों को संयुक्त कर एक मंत्रिमंडल की स्थापना की गई थी और प्रधानमंत्री कप्तान अवधेश प्रताप सिंह बने हुए थे। आप लोग देखते हैं अवधेश प्रताप सिंह एक यूनिवर्सिटी भी है, तो कहाँ, रीवा में। एक जनवरी 1950 को विंध्य प्रदेश पार्ट सी में शामिल किया गया था और राजधानी रीवा बनाई गई थी। उन्नीस सौ बावन में साठ निर्वाचित प्रतिनिधियों की विधायिका बनी और 2 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को मुख्यमंत्री पंडित शंभू शंभूनाथ शुक्ल के नेतृत्व में मंत्रिमंडल स्थापित हुआ। फिर आपने सुना होगा ये एक था भोपाल स्टेट, इसकी राजधानी भोपाल थी। इसकी राजधानी कहाँ थी? भोपाल, जो आज भी भोपाल है राजधानी। यह पार्ट सी में शामिल था और प्रारंभ में नवाब हमीदुल्ला खान ने भारत संघ में विलय से इनकार कर दिया था और प्रजामंडल आंदोलन के दबाव से 1 जून उन्नीस सौ उनचास को भोपाल का विलय भारतीय संघ में हुआ और समय इस समय इसकी राजधानी इस्लाम नगर भोपाल के पास थी। एक बात और याद रखिए, अगर भारत आज एक है तो इसमें बहुत बड़ा हाथ सरदार वल्लभ भाई पटेल का रहा है। आप समझ रहे हैं? वरना आप समझिए कि भारत में इतनी रियासतें थी, पाँच सौ पैंसठ, चौंसठ, पैंसठ रियासतें थी, सब अपना अलग अलग होने की ख्वाब देख रहे थे। समझ रहे हैं आप? और लास्ट तक आप देखते हैं जूनागढ़, हैदराबाद और आपका जम्मू कश्मीर लास्ट तक अलग होने के लिए लड़ते रहते हैं। ठीक है, देखिए आप लोग, यहाँ राजपूताना हो गया। मध्य प्रदेश सन उन्नीस सौ सैंतालीस के पूर्व की स्थिति बता रहा हूँ। यहाँ सिंधिया, आप समझिए उस समय राजवंश हुआ करते थे ना, उन्हीं की बात कर रहे हैं। ये मध्य भारत इंदौर होलकर हुआ करते थे, बीच में भोपाल देख रहे हैं। ये मध्य भारत था, यहाँ भी सिंधियाओं का राज हुआ करता था, पूर्वी रियासत हो गया। मध्य प्रदेश प्रांत सेंट्रल प्रोविंस, इसमें भोंसले एवं अन्य लोगों का राज हुआ करता था, ये पूर्वी रियासत। और इस तरह से आप आगे बढ़ सकते हैं। आगे है आपका मध्य प्रदेश का अस्तित्व में आना। फजल अली राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार मध्य प्रदेश का गठन उक्त चारों राज्यों को मिलाकर हुआ। यद्यपि उसमें निम्न अनुसार परिवर्तन भी किए गए थे। इन चारों को मिलाकर एक नहीं कर दिया गया, इनमें कुछ छांट फांट भी हुई। क्या क्या हुई उन्हें भी देख लीजिए। सीपी बरार से बुल्डाना, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, भंडारा, चांदा, कुल आठ जिले मुंबई राज्य महाराष्ट्र को दे दिए गए थे और इसका शेष भाग आपको मध्य प्रदेश में मिला लिया गया था। ठीक है, भानपुरा तहसील मध्य प्रदेश को मिली और भानपुरा तहसील के सुनेल टप्पा राजस्थान को मिला, को छोड़कर शेष संपूर्ण मध्य प्रांत मध्य प्रदेश में सम्मिलित कर लिया गया था। मध्य भारत का केवल आप देखेंगे सुनील टप्पा एक कहाँ आपका राजस्थान को दे दिया गया था, बाकी मध्य प्रदेश में शामिल कर लिया गया था। और याद रखिए भोपाल को पूरा का पूरा राज्य मध्य प्रदेश में मिला लिया गया था। विंध्य प्रदेश का पूरा का पूरा पूरा भाग मध्य प्रदेश में मिला लिया गया था। राजस्थान से सिरोंज तहसील मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में सम्मिलित की गई थी, इसे भी आप लोग याद रखिए। और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को नवगठित मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल बनाई गई थी और इस समय तैंतालीस जिले थे मध्य प्रदेश में। कितने? तैंतालीस जिले हुआ करते थे। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की। तो आपने देखा होगा सन दो हज़ार में छत्तीसगढ़ को अलग किया गया था और एक नवंबर सन दो हज़ार को चवालीस साल बाद मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग को छत्तीसगढ़ के रूप में अलग कर दिया गया था। ये छत्तीसगढ़ का भू क्षेत्र था एक लाख पैंतीस हजार एक सौ बावन वर्ग किलोमीटर। ठीक है, याद रखिए। आंतरिक पुनर्गठन की बात करें तो आंतरिक पुनर्गठन एक निरंतर प्रक्रिया है जिसका उद्देश्य प्रशासनिक दक्षता बढ़ाने के लिए होता है, नए नए जिलों का हो जाना। तो उन्नीस सौ बहत्तर को भोपाल नया जिला बना था। इस बात, इससे भी आपके कई बार क्वेश्चंस बन जाते हैं, तो इस बात को भी आप लोग याद रखिए। और उन्नीस सौ बहत्तर को ही दुर्ग से राजनांदगांव बना और कुल मिलाकर यहाँ पैंतालीस जिले हो गए। ठीक है, तो उन्नीस सौ बहत्तर में दो जिले जोड़े गए थे। पहले आप जानते हैं कि आपके तैंतालीस जिला थे और जैसे ही भोपाल और राजनांदगांव जुड़ा तो ये पैंतालीस हो गए। ठीक है, फिर आप आगे चलेंगे और इसमें आप देखेंगे बी आर दवे जिला पुनर्गठन समिति, ये उन्नीस सौ तिरासी की बात है। इसकी अनुशंसा पर 25 मई 1988 को आठ नए जिले बने थे। उसमें चार वर्तमान मध्य प्रदेश के हिस्से हैं, खरगोन से बड़वानी, मुरैना से अलग करके श्योपुर, जबलपुर से अलग करके कटनी और मंडला से अलग करके डिंडोरी बनाया गया था। सिंहदेव समिति को की 14 जून उन्नीस सौ अंठानवे को की गई अनुशंसा पर आठ नए जिले बनाए गए थे 6 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे में। उसमें से तीन वर्तमान में मध्य प्रदेश के हैं, उमरिया, हरदा, नीमच बने। इनको भी आप लोग याद रखिए। इस तरह से कुल मिलाकर आपके जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे में इकसठ जिले हो चुके थे। कितने? इकसठ जिले मध्य प्रदेश में हो चुके थे। लेकिन आप जानते हैं कि आगे एक नवंबर उन्नीस सौ, माफ करिए, एक नवंबर सन 2000 को मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ बनाया गया और 16 जिले छत्तीसगढ़ में चले गए। इस तरह 45 जिले मध्य प्रदेश में रह गए। ठीक है, आगे क्या प्रोसेस हुआ, 15 अगस्त सन 2003 को तीन नए जिले बनाए गए और इस तरह से 48 जिले हुए। गुना से अशोकनगर बनाया गया था, खंडवा से बुरहानपुर और शहडोल से अनूपपुर। फिर आई मई सन 2008 में दो नए जिले बनाए गए, झाबुआ से अलग करके अलीराजपुर और सीधी से अलग करके सिंगरौली। आप सभी लोग जानते हैं कि 16 अगस्त सन 2013 में आगर नया जिला बना था शाजापुर से अलग करके, और 1 अक्टूबर सन 2018 में निवाड़ी जिला बना था टीकमगढ़ से अलग करके। पृथ्वीपुर और आप जानते हैं ओरछा और निवाड़ी मिलाकर एक जिला बना था, इसलिए याद रखिए ओरछा अब आपका निवाड़ी जिले में आता है। ठीक है, इस तरह से आप देख सकते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ छप्पन की स्थिति है। ये आपका पूरा मध्य भारत हो गया, बीच में भोपाल, ये विंध्य प्रदेश, ये आपका सीपी बरार हो गया सेंट्रल प्रोविंस। ठीक है, याद रखिए। ये भी कई बार आपका क्वेश्चन पूछ लिया गया है, कौन सा, इन्हें भी आप लोग याद रखिए। प्रांत हो गया, पार्ट ए की राजधानी नागपुर थी और सेंट्रल प्रोविंस बरार इसका प्रांत था। इस प्रमुख की बात करें तो पंडित रविशंकर शुक्ल छत्तीसगढ़ बघेलखंड मध्य प्रदेश के थे। पार्ट बी की बात करें तो इसकी राजधानी इंदौर ग्वालियर थी, मध्य भारत के नाम से जानते थे। यहाँ के प्रमुख थे लाल लीलाधर सेठ। पार्ट सी की बात करें तो रीवा थी इसकी राजधानी, विंध्य प्रदेश पंडित शंभुनाथ शुक्ल। पार्ट सी की बात करें तो भोपाल थी इसकी राजधानी, भोपाल स्टेट के नाम से आप लोग जानते थे। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा यहाँ के प्रमुख थे एक तरह से। ठीक है, इन्हें भी पूछे अगर आपसे तो आपको मालूम होना चाहिए।
ये भी आपसे अगर पूछे तो बिंद में मिलाई गई रियासतों की सूची अगर आपसे पूछे तो आप लोग कम से कम लगा सकें, इसमें इस स्थिति में तो पहुंच जाएं। इसमें रीवा था, अजयगढ़ थी, बरउधा, बरौंद, बीजावर, फतेहपुर, मेहर, नागौद, चरखारी, दतिया, नैगावान, पहाड़ा, ओरछा, पलदेव, बांका, पन्ना, कामता, राजौला, गरौली, भैंसुआ, गोरीहार, जासोकोठी, खनियाधाना, बेहात, बिजना, धुरवई, सोहावल, समथर, तराव, बावनी, जिंगनी, राका पहाड़ी, बांका, बेरी, अलीपुर, फतेहपुर, सरीला, लुगासी, नौगांव, रोवाई। आप जानते हैं पहले छोटे छोटे राजाओं का एक तरह से हुआ करते थे, समझ रहे हैं उनकी। मध्य भारत में मिलाई गई रियासतों की सूची की बात करें तो ग्वालियर, इंदौर, जावरा, धार, देवास छोटा, देवास बड़ा, बड़वानी, सीतामऊ, अलीराजपुर, जोबट, कुरवाई, रतलाम, काठीवाड़ा, पिपलौदा, राजगढ़ सैलाना, झाबुआ, पठारी, जामनिया, अटवार, भूमिया स्टेट्स, नीमखेड़ा, खिलचीपुर, नरसिंहगढ़, मोहम्मदगढ़। ठीक है, अगर आपसे पूछे कि सेंट्रल प्रोविंस बरार की छत्तीसगढ़ में शामिल किए गए रियासत बस्तर, चांगभरवार, छोई खदान, जसपुर, कांकेर, कवर्धा, खैरागढ़, कोरिया, उदयपुर, राजनांदगांव, सक्ती, सारंगढ़, सरगुजा, रायगढ़। ठीक है, इसमें आप देखेंगे इसमें सेंट्रल प्रोविंस से शामिल थी चौदह प्लस मकड़ाई यानी कि पंद्रह, मध्य भारत से शामिल पच्चीस, विंध्य प्रदेश में शामिल से शामिल अड़तीस और भोपाल स्टेट से एक। ठीक है, इस तरह से उन उन्यासी। वर्तमान मध्य प्रदेश में शामिल रियासतों की बात करें तो ये आपकी पैंसठ, छत्तीसगढ़ में गई चौदह। ठीक है, कुल मिला के इतना देखेंगे आप लोग। अब आप देख लीजिए मध्य प्रदेश में से उन्नीस सौ छप्पन से सन 2000 की स्थिति है ये। मध्य प्रदेश स्थापना दिवस को प्रतिवर्ष एक नवंबर को मध्य पर्व के रूप में आप लोग मनाते हैं, ये भी आप लोग याद रखिए। ये जिला पुनर्गठन समितियों के बारे में भी याद रखिए, इनसे भी कई बार पूछ लेता है। तो बी आर दवे समिति उन्नीस सौ तिरासी में आई, एम एस सिंह सिंह देव समिति ये जून उन्नीस सौ अंठानवे में आई थी। ठीक है, बी आर दवे समिति उन्नीस सौ तिरासी में, एम एस सिंहदेव समिति जून उन्नीस सौ अंठानवे में। ठीक है, राज्य पुनर्गठन विधेयक उन्नीस सौ छप्पन क्रमांक सैंतीस, पहले इसे देख लेते हैं, फिर सन 2000 के बारे को वाले को भी हम लोग देख लेंगे। राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में और इस समय अध्यक्ष थे जस्टिस फजल अली और संसद में विधेयक प्रस्तुत हुआ था अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन में, संसद से पारित हुआ था नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है। तत्कालीन राष्ट्रपति थे श्री राजेंद्र प्रसाद द्वारा हस्ताक्षर संविधान संशोधन सातवां था। आप सभी लोग जानते हैं कि पहले कोई प्रस्ताव आता है तो उसे विधेयक कहते हैं, जब तक राज्यसभा लोकसभा में रहता है। जैसे ही राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, हस्ताक्षर होते हैं, तो वो संशोधन हो जाता है या अधिनियम बन जाता है। तो ये सातवां संशोधन था, ठीक है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को संविधान के अनुच्छेद तीन और चार के तहत मध्य प्रदेश का गठन किया गया था, इसे भी आप लोग याद रखिए। पार्ट एबीसी के उक्त चारों राज्यों को मिलाकर मध्य प्रदेश बना, यद्यपि उसमें निम्नानुसार परिवर्तन भी किए गए हैं। ज्यों का त्यों हम लोगों ने पूरी तरह से शामिल नहीं कर लिया था मध्य प्रदेश को, ठीक है, इसमें कुछ परिवर्तन भी किए गए थे। क्या क्या किया गया था? सीपी बरार से बुल्डाना, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, भंडारा, चंदा, कुल आठ जिले मुंबई राज्य को दे दिए गए थे, ठीक है। शेष भाग इसका मध्य प्रदेश में मिला लिया गया था। भानपुरा तहसील मध्य प्रदेश को मिली कि सुनील ठप्पा राजस्थान को दे दिया गया था। शेष संपूर्ण मध्य प्रांत, मध्य भारत का प्रांत मध्य प्रदेश में शामिल कर लिया। भोपाल जो स्टेट था इसे पूरा का पूरा मध्य प्रदेश में मिला लिया गया और विंध्य प्रदेश को भी पूरा का पूरा मध्य प्रदेश में मिला लिया गया था, ठीक। राजस्थान से एक सिरोन सिरोन तहसील को विदिशा जिले में मिला लिया गया था। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को नवगठित मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल बनाई गई और इस समय मध्य प्रदेश में तैंतालीस जिले थे। शुरू की बात की जा रही है, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग सन दो हज़ार में जो विधेयक आया, तो 25 जुलाई सन 2000 को लोकसभा में विधेयक प्रस्तुत किया गया था श्री श्री लाल कृष्ण आडवाणी के द्वारा, ठीक है। और इकतीस जुलाई सन 2000 को लोकसभा में पारित हुआ और 9 अगस्त सन 2000 को राज्यसभा में पारित हुआ और 25 अगस्त सन 2000 को तत्कालीन राष्ट्रपति के आर नारायण के द्वारा इसे स्वीकृति भी यानी कि हस्ताक्षर भी कर लिए गए थे। तो याद रखिए चौरासीवां संविधान संशोधन था। एक नवंबर सन 2000 को भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना की गई थी और छत्तीसगढ़ देश का छब्बीसवां राज्य बना था क्रम में, इसे भी आप लोग याद रखिए। इसके बारे में भी बात कर लिया, कितना क्षेत्रफल छत्तीसगढ़ में चला गया था, एक लाख पैंतीस हजार नौ सौ तेरह वर्ग किलोमीटर, ठीक है। छत्तीसगढ़ के पृथक्करण के बाद एक नवंबर सन 2000 को मध्य प्रदेश में 45 जिले थे, कितने, 45, ठीक है। और कुछ यहाँ भी तथ्य दिए गए हैं, इन्हें भी याद रखिए, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चंस यहाँ से भी बन जाते हैं आपके, कहीं से भी क्वेश्चंस बन जाएं आपको सॉल्व करने की स्थिति में होना चाहिए, मुझे लगता है ऐसा, ठीक है। मध्य प्रदेश को उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ छप्पन तक मध्य भारत कहा जाता था। मध्य प्रदेश को भारत के हृदय प्रदेश की संज्ञा पंडित जवाहरलाल नेहरू साहब ने दी थी। आप सभी लोग जानते हैं भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे ये, ठीक है, इन्होंने कहा था हृदय प्रदेश, ठीक है।
फजल अली आयोग के जबल ने जबलपुर को मध्य प्रदेश की राजधानी बनाने का सुझाव दिया था, किंतु जवाहरलाल नेहरू के सुझाव पर राजधानी भोपाल बनाई गई थी। ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। मध्य प्रदेश का पुनर्गठन उन्नीस सौ छप्पन में भाषाई आधार पर हुआ था और सेंट्रल प्रोविंस से संविधान सभा के लिए चुनी गई एकमात्र महिला सदस्य श्रीमती अमृता कौर थी। इस नाम को याद रखिए, पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। चलते हैं आगे, क्या है मध्य प्रदेश पुनर्गठन सारणी, कुछ जिलों की संख्या है, कब कब नए जिले जोड़े गए हैं, ठीक है। इस तरह के क्या होता है कि पूछ लेता है किस सन में कितने जिले जोड़े गए थे। सन उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ छप्पन मध्य प्रदेश के स्थान पर चार राज्य थे, इन्हें मिलाकर मध्य प्रदेश बनाया गया था। सीपी बरार, मध्य भारत, विंध्य प्रदेश, भोपाल स्टेट। एक नवंबर सन उन्नीस सौ छप्पन को जब मध्य प्रदेश की स्थापना हुई उस समय इसमें तैंतालीस जिले थे, फोर्टी थ्री जिले थे। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को भोपाल और राजनंदगांव को जोड़ा गया था। इस तरह ये पैंतालीस जिले हो चुके थे। पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे को चार नए जिले बने थे, इसमें बड़वानी, श्योपुर, कटनी, डिंडोरी, ठीक है। और छत्तीसगढ़ को मिलाकर आप देखेंगे आठ जिले बनाए गए थे। छत्तीसगढ़ में चार जिले चले गए, उन्हें भी जोड़ा गया था। इस तरह से आपके टोटल हो गए थे उनचास। छः जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे में तीन नए जिले जोड़े गए थे, उमरिया, हरदा, नीमच। और छत्तीसगढ़ में भी या इसके पांच जिले चले गए, उन्हें अगर मिला के बात करें तो आठ, यानी कि एक तरह से आठ तीन ग्यारह जोड़े गए। इस तरह से बावन हो चुके थे। एक नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश का पुनर्गठन हुआ और छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया गया। ये था आपका चौरासीवां संविधान संशोधन विधेयक, ठीक है। इसमें 45 जिला बचे थे, 16 जिले कहाँ चले गए थे? छत्तीसगढ़ में, ठीक है। फिर आप देखते हैं कि 18 अगस्त सन 2003 में नए जिले जोड़े गए थे तीन, अशोकनगर, बुरहानपुर, अनूपनगर, अनूपपुर। इस तरह 48 हो चुके थे। 17 मई 2008 में दो नए जिले जोड़े गए थे, अलीराजपुर, सिंगरौली। इस तरह से आपके 50 हो चुके थे। 16 अगस्त सन 2013 में शाजापुर जिले से अलग करके आगर मालवा बनाया गया था। इस तरह से इक्यावन जिले हो गए थे। एक अक्टूबर सन 2018 में टीकमगढ़ जिले से अलग करके निवाड़ी जिला बनाया गया। टोटल आपके बावन जिले हो गए थे, ठीक है। और इन्हें भी आप लोग पढ़ लीजिए, आगे जिला बन सकते हैं। तिरपनवा नया जिला नागदा प्रस्तावित है। 2019 में मध्य प्रदेश में तिरपनवा नया जिला नागदा प्रस्तावित किया गया। उज्जैन जिले से नागदा, खाचरोद और मर महीदपुर, जबकि रतलाम जिले से आलोट, और इस प्रकार दो जिलों की कुल चार तहसीलों को मिलाकर नागदा जिला प्रस्तावित है। और चौवनवा नया जिला बागली प्रस्तावित है। जुलाई सन 2020 में मध्य प्रदेश में चौवनवा नया जिला बागली प्रस्तावित किया गया है। देवास जिले से बागली, उदयनगर, सतवास, हाटपिपलिया और कन्नौद तहसील, इस प्रकार कुल पांच तहसीलों को मिलाकर बागली जिला प्रस्तावित है। यद्यपि कन्नौद को लेकर विवाद चल रहा है। आगे देखिए, जो भी करंट में आप लोग जुड़े रहिए, ठीक है।
इन्हें भी देख लीजिए, मध्य प्रदेश के नवगठित जिलों के नाम हो गए और कब इन्हें बनाए गए। नवीन जिले, मूल जिले का नाम जिससे निकला है, ठीक है, श्योपुर आपका मुरैना से निकला है सन उन्नीस सौ अंठानवे में। शहडोल से उमरिया निकला था उन्नीस सौ अंठानवे में। नीमच आपका मंदसौर से निकला था उन्नीस सौ अंठानवे में। हरदा आपका होशंगाबाद से निकला था उन्नीस सौ अंठानवे में। कटनी आपका जबलपुर से उन्नीस सौ अंठानवे में निकला था। डिंडोरी मंडला से निकला था उन्नीस सौ अंठानवे में। बड़वानी उन्नीस सौ अंठानवे में पश्चिम में निवाड़ से खरगोन से निकला था। बुरहानपुर खंडवा पूर्व से निर्माण से निकला था सन 2003 में। अशोकनगर आपका गुना से निकला था सन 2003 में। अनूपपुर आपका सन 2003 में शहडोल से निकला था, ठीक है। और अलीराजपुर ये आपका सन 2008 में झाबुआ से निकला था। सिंगरौली आपका 2008 में सीधी से निकला था। आगर मालवा सन 2013 में शाजापुर से निकला था। निवाड़ी आपका सन 2008 में, माफ करिए 2018 में टीकमगढ़ से लिखा निकला था, ठीक है। यहाँ भी कुछ पॉइंट हैं। भारत में रियासतों के एकीकरण के समय बुंदेलखंड पहली रियासत थी जिसने भारत संघ में शामिल होने की घोषणा की थी और कुल पैंसठ रियासतें मध्य प्रदेश में शामिल है। सेंट्रल प्रोविंस की एकमात्र रियासत जो मध्य प्रदेश में शामिल है मकड़ाई हरदा जिला है। अलीराजपुर जिले में भावरा का नाम सन 2000 में चंद्रशेखर आजाद नाम नगर घोषित कर दिया गया। मध्य प्रदेश के गठन 1 नवंबर 1956 के समय मध्य प्रदेश में 43 जिले थे। मध्य प्रदेश में जिलों का निर्माण बीपी दवे आयोग की अनुशंसा पर अनुसार हुआ था और भोपाल उन्नीस सौ बहत्तर तक सीहोर की तहसील हुआ करती थी। 1956 को ही मध्य प्रदेश की राजधानी और उन्नीस सौ बहत्तर में जिला बना था, ठीक है, भोपाल, ठीक है, इसे भी याद रखिए। आपसे अगर इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है और पूछना भी चाहिए। मध्य प्रदेश में बड़े छोटे जिलों की बात करें, क्षेत्रफल वार जिले वर्ग किलोमीटर में सबसे बड़ी आपको दे, जिला देखने को मिलेगा छिंदवाड़ा, इसका क्षेत्रफल है आपका ग्यारह हज़ार आठ सौ पंद्रह वर्ग किलोमीटर। सागर दूसरे नंबर पर दस हज़ार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। शिवपुरी आपका दस हज़ार छियासठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। सबसे छोटे जिलों की अगर आपसे पूछे तो आपको बता देना है कि निवाड़ी सबसे छोटा है तेरह सौ अठारह और दतिया दूसरे नंबर पर, भोपाल तीसरे नंबर पर, ठीक है। अगर जनसंख्या के मामले में आपसे पूछे तो इंदौर सबसे बड़ा है, जबलपुर पे दूसरे नंबर और आपका सागर तीसरे, और सबसे छोटा पूछे तो निवाड़ी, आगर, हरदा एक क्रम से, ठीक है। पहले नंबर पर आपका निवाड़ी सबसे कम, फिर दूसरे पर आगर और तीसरे पर हरदा, इसे भी आप लोग याद रख सकते हैं। देखिए ये आपके संभाग है, तो सर्वाधिक जनसंख्या आप जानते हैं इंदौर में है, तो इंदौर में आठ जिले हैं। कौन कौन से हैं? इंदौर, धार, झाबुआ, खरगोन, खंडका, खंडवा, बुरहानपुर, बड़वानी, अलीराजपुर। उज्जैन की बात करें तो उज्जैन में नीमच, उज्जैन, मंदसौर, आगरमालवा, रतलाम, देवास, शाजापुर, ये उज्जैन जिले में है। चंबल जिसे मुरैना मुरैना भी कह देते हैं, इसका मुख्यालय मुरैना में है। भिंड, मुरैना, श्योपुर तीन जिले इसमें शामिल हैं। ग्वालियर की बात करें तो ग्वालियर संभाग में आपका ग्वालियर जिला तो शामिल है ही, इसके अलावा गुना, शिवपुरी, अशोकनगर, दतिया शामिल है। सागर की बात करें तो इसमें सागर भी शामिल है, पन्ना, दमोह, छतरपुर, टीकमगढ़ और निवाड़ी शामिल है। अगर भोपाल की बात करें तो भोपाल, विदिशा, रायसेन, सीहोर, राजगढ़ शामिल है। जबलपुर वैसे आप जानते हैं सर्वाधिक क्षेत्रफल बड़ा, मतलब क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग आपका जबलपुर है। इसमें जिलों की बात करें तो जबलपुर, कटनी, सिवनी, नरसिंहपुर, बालाघाट, मंडला, छिंदवाड़ा, डिंडोरी आठ जिले शामिल हैं। आठ आपके इंदौर में भी शामिल हैं, इंदौर संभाग में, और जबलपुर में भी आपके आठ ही है। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे यहाँ नर्मदापुरम में, जिसे इसका मुख्यालय होशंगाबाद में देखने को मिलेगा, इसमें तीन शामिल हैं, होशंगाबाद, हरदा, बैतूल। शहडोल की बात करें तो इसमें अभी आपके तीन हैं, उमरिया, अनूपपुर, शहडोल तीन। और रीवा की बात करें तो रीवा, सीधी, सतना, सिंगरौली है। ठीक है, इसमें आप लोग देख सकते हैं। मध्य प्रदेश की अगर संभाग की बात करें हम लोग तो वर्तमान में दस संभाग हैं। संभाग एक प्रशासनिक इकाई हुआ होती है। राज्य शासन के प्रतिनिधि के रूप में आयुक्त प्रशासन सबसे प्रमुख अधिकारी होते हैं। इसमें सन 2008 में दो नए संभाग बनाने की घोषणा शासन ने की थी, शहडोल और छिंदवाड़ा। इसमें से शहडोल का गठन आप जानते हैं कि 14 जून सन 2008 में हो गया था और ग्यारहवां संभाग छिंदवाड़ा अभी भी प्रस्तावित है। ठीक है, जबलपुर संभाग क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है, इसमें आठ जिले हैं, जबलपुर, कटनी, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी और डिंडोरी, मंडला, बालाघाट। इस संभाग का मुख्यालय जबलपुर है। डिंडोरी पुनः जबलपुर संभाग में शामिल कर लिया गया था सन 2000 में। ठीक है, इनके बारे में ऊपर देख भी चुके हैं ना हम लोग। इंदौर, इंदौर सबसे जनसंख्या में सबसे बड़ा संभाग है, इसका मुख्यालय इंदौर देखने को मिलेगा। इसमें आठ जिले शामिल हैं। इंदौर, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, पश्चिमी निमाड़, खरगोन कहते हैं, पूर्वी निमाड़, खंडवा, बुरहानपुर, बड़वानी। भोपाल संभाग की बात करें तो इसकी राजधानी भोपाल देखने को मिलेगा, मुख्यालय भोपाल में है। इसके अंतर्गत पांच जिले देखने को मिलेंगे, भोपाल, सीहोर, रायसेन, राजगढ़, विदिशा। ग्वालियर संभाग की बात करें तो इसका मुख्यालय ग्वालियर में देखने को मिलेगा। इसमें आपके पांच जिले शामिल हैं, ग्वालियर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर और दतिया। रीवा संभाग की बात करें तो रीवा में आपका मुख्यालय इसका रीवा में देखने को मिलेगा। इसमें शामिल आपके चार जिले हैं, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली। उज्जैन संभाग की बात करें तो इसका मुख्यालय आपका उज्जैन में है और इसके अंतर्गत सात जिले हैं, उज्जैन, देवास, शाजापुर, आगर, रतलाम, मंदसौर, नीमच। सागर के संभाग की बात करें तो इसका मुख्यालय आपको सागर में देखने को मिलेगा। इसमें छह जिले हैं, सागर, दमोह, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी। ठीक है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए।
यहाँ भी आपका पॉइंट है, क्या पॉइंट है देख लीजिए। सबसे छो, बड़े छोटे संभाग की बात करें तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग आपका जबलपुर है, क्षेत्रफल में सबसे छोटा संभाग आपका शहडोल है, जनसंख्या में सबसे बड़ा संभाग आपका इंदौर है, जनसंख्या में सबसे छोटा संभाग शहडोल है। ठीक है, और इस तरह से आप लोग यहाँ भी कुछ पॉइंट हैं, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। इनसे अगर चंबल संभाग की बात करें तो इसका मुरैना में देखने को मिलेगा मुख्यालय। याद रखिए चंबल संभाग का मुख्यालय मुरैना में है, इसके अंतर्गत तीन जिले हैं, भिंड, मुरैना, स्या स्या श्योपुर। ठीक है, नर्मदापुरम संभाग की बात करें तो इसका मुख्यालय होशंगाबाद में है। अगस्त सन 2008 में होशंगाबाद का संभाग का नाम बदलकर नर्मदापुरम कर दिया गया था। मुख्यमंत्री ने होशंगाबाद संभाग का नाम का नाम 15 फरवरी सन 2006 में बदलकर नर्मदापुरम करने की घोषणा की थी। साथ में इसमें बैतूल जिले को शामिल कर लिया गया था। ठीक है, इसमें नर्मदापुरम संभाग में जिलों की संख्या तीन हो गई है, होशंगाबाद, हरदा, बैतूल। शहडोल संभाग इसका मुख्यालय शहडोल में है और 14 जून सन 2008 में शहडोल संभाग का गठन किया गया था। इसमें तीन शामिल जिले हैं, शहडोल, उमरिया, अनूपपुर। और ग्यारहवां संभाग छिंदवाड़ा गठित होना बाकी है, इसमें तीन जिले शामिल होंगे, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट। इस तरह से इतना मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए क्वेश्चंस पूछे जाने चाहिए, इन्हीं से आपके काफ़ी क्वेश्चंस बन जाएंगे। मध्य प्रदेश के बारे में एक ओवरव्यू है, एक तरह से आप कह सकते हैं। देखिए आपके यहाँ क्वेश्चंस भी पूछ लेता है। उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र महाराष्ट्र में मिला दिया गया था? ये 2010 में पूछा गया है, समझ रहे हैं आप लोग। ये 2014 में, 2005 में, तो इनको भी आप लोग एक तरह से जब आप लोग ओवरव्यू एक तरह से कंप्लीट कर लेंगे इस पूरी क्लास को तो आप इन इन क्वेश्चंस के आंसर आराम से दे सकते हैं। ठीक है, कि मध्य प्रदेश का पुनर्गठन कब हुआ, मध्य प्रदेश का एक तरह से राज्य का गठन कब हुआ। ठीक है, तो इनको भी आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए इन दोनों को। ठीक है, मध्य प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, इसको भी आप लोग लिखिए। चलिए आगे मिलते हैं, हम लोग इतिहास के बारे में जानेंगे, आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाएंगे आगे। ठीक है।